हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग नाइन्थ क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे प्रश्नावली दो दशमलव पाँच। तो देखिए दूसरा नंबर, पहला नंबर मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट पर जाकर बाकी वीडियो देख सकते हैं। देखिए दूसरा नंबर का क्वेश्चन है, सीधे गुना किए बिना निम्नलिखित गुणनफलों के मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए कुछ क्वेश्चन जैसे यहाँ पर एक सौ तीन गुना एक सौ सात, इसको क्या करना है, सीधे गुना किए बिना इसका गुणनफल ज्ञात करना है। ओके, तो चलिए कुछ हम लोग फॉर्मूला सब देख लेते हैं जिससे कि ये मैथ बनेगा। तो देखिए पहला नंबर में है x square minus y square equal to x plus y और एक्स माइनस वाई, यहाँ पर बीच में इंटू है। Okay, x plus y into x minus y, इस तरीके से इसको पढ़ा जाता है। फिर देखिए नेक्स्ट एक्स प्लस वाई का whole square is equal to x square plus two x y plus y square. फिर अगर यहाँ पर प्लस की जगह माइनस रहेगा, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर रहेगा, तो इसका वैल्यू हो जाएगा x square minus two x y plus y square. और अगर इस तरीके से रहा x plus a into x plus b, okay, शुरू में सेम सेम रहेगा और बाद में अलग अलग रहेगा, बीच में प्लस रहेगा और यहाँ पर मल्टीप्लाई रहेगा, तब इसका वैल्यू हो जाएगा x square plus a plus b into x plus a b. Okay, तो चलिए हम लोग पहला नंबर सॉल्व करते हैं। देखिए एक सौ तीन को हम लोग थोड़ा सा चेंज करके लिखेंगे और एक सौ सात को भी हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, एक सौ प्लस तीन और एक सौ सात को लिख सकते हैं एक सौ प्लस सात, कोई दिक्कत नहीं है, सेम ही है। और यहाँ पर देखिए इंटू है तो यहाँ पर भी इंटू है, ये वाला इंटू, तो यहाँ पर इंटू छिपा हुआ है। अब इसको हम लोग देखिए कौन सा फॉर्मूला में पुट कर सकते हैं। तो देखिए ये वाला फॉर्मूला जो है चौथा नंबर का, इसमें हम लोग पुट कर सकते हैं। अगर देखें तो यहाँ पर देखिए ये एक्स है और ये एक्स है, सेम सेम है, फिर प्लस है, प्लस है, फिर थ्री और सेवन अलग अलग है। देखिए एक्स एक्स सेम सेम है, फिर ए बी अलग अलग है, तो ये वाला वैल्यू हम लोग लिखेंगे x square plus a plus b into x plus a b. तो चलिए एक बार हम लोग ये वाला फॉर्मूला को बीच में लिख लेते हैं। यहाँ पर फॉर्मूला लिखेंगे हम लोग यहाँ पर एक्स प्लस ए, ये फॉर्मूला को आपको आंसर में एक बार लिखना है। Okay, into x plus b is equal to x square plus a plus b x plus a b हो गया। अब हम लोग डायरेक्ट ये वाला फॉर्म तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये वाला फॉर्म लिखेंगे सेकेंड वाला, इधर वाला राइट साइड वाला। तो देखिए एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर देखिए हंड्रेड है, तो हंड्रेड का स्क्वायर हो जाएगा हंड्रेड स्क्वायर, फिर प्लस है, प्लस लगाएंगे, उसके बाद ए प्लस बी, तो ए तीन है और बी सात है, तो तीन जोड़ सात, फिर एक्स है, एक्स का वैल्यू फिर हंड्रेड है, हंड्रेड, फिर देखिए प्लस है, प्लस ए इंटू बी, यहाँ पर ए गुना बी है, तो ए तीन है, तीन गुना फिर बी सात है, सात। अब इसका हम लोग सोल्व कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो देखिए एक सौ का स्क्वायर कितना होगा, एक सौ फिर दो जीरो, टोटल चार जीरो हो जाएगा, यहाँ पर दस हजार हो जाएगा, फिर प्लस, फिर दोनों को प्लस करेंगे तो तीन प्लस सात दस हो जाएगा, दस को एक सौ के साथ गुना करेंगे, ओके, तो यहाँ पर एक हजार आ जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर प्लस है, फिर पर सात या इक्कीस, सात या इक्कीस। अब हम लोग दस हजार, एक हजार और इक्कीस को जोड़ेंगे, तो देखिए दस हजार में एक हजार जोड़ेंगे तो ग्यारह हजार हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर ग्यारह हजार इक्कीस हो जाएगा। इसको लिख देता हूँ मैं यहाँ पर एरो, सब में ओके ग्यारह हजार इक्कीस। ओके, तो इस तरीके से ग्यारह हजार इक्कीस ये हो गया हमारा आंसर। अब इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते हो नॉर्मल तरीके से तो भी ग्यारह हजार इक्कीस ही आएगा, लेकिन आपको इस तरीके से बनाना है फॉर्मेट में। ओके, फॉर्मूला यूज करके बनाना है।
सेकंड नंबर का क्वेश्चन है पंचानबे गुना छियानबे, okay ninety five into ninety six. तो इसको हम लोग थोड़ा सा बदलाव करके लिखेंगे, थोड़ा सा चेंज करके लिखेंगे। देखिए नाइन्टी प्लस फाइव इसको लिख सकते हैं नाइन्टी फाइव को, तो इसको हम लोग लिखेंगे नाइन्टी प्लस फाइव, उसके बाद इंटू, फिर इसको लिखेंगे नाइन्टी सिक्स को नाइन्टी प्लस सिक्स लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग फॉर्मूला सबसे पहले लिख लेते हैं। यहाँ पर फॉर्मूला है हमारे पास x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus a into b. Okay, अब देखिए ये वाला जो फॉर्मेट है यहाँ पर तो हम लोग लिखे हैं, तो जो इधर राइट साइड है इसको नीचे लिखेंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर एक्स है 90, ओके, और ए है हमारा प्लस फाइव और बी है देखिए प्लस सिक्स। तो चलिए हम लोग लिखते हैं यहाँ पर एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर 90 है तो 90 का स्क्वायर हो जाएगा। फिर देखिए प्लस है प्लस, फिर यहाँ पर ए है, ए के लिए फाइव, फिर प्लस बी, बी के लिए सिक्स है, फिर एक्स है, एक्स के लिए फिर से 90, फिर plus a into b, a के लिए देखिए फाइव है, फिर बी है सिक्स, फाइव इंटू सिक्स। अब इसका हम लोग सोल्व करते हैं। सोल्व करने से देखिए 90 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, उसके बाद यहाँ पर एक जीरो है तो स्क्वायर है इसलिए डबल जीरो हो जाएगा। इस तरीके से एट थाउजेंड वन हंड्रेड इसका स्क्वायर हो गया। फिर प्लस यहाँ पर फिर हम लोग इसको सोल्व करेंगे, फाइव प्लस सिक्स इलेवन हो जाएगा। इलेवन को हम लोग नाइन्टी से मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन, ओके, और एक जीरो है तो जीरो को लगा देंगे। उसके बाद देखिए प्लस है, प्लस फिर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव सिक्स जा थर्टी, ओके, पाँच छः तीस। अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, टोटल सबको हम लोग सम कर देंगे, टोटल जोड़ देंगे। तो यहाँ पर जीरो, उसके बाद थ्री और नाइन, थ्री नाइन यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा, टू हाथ में एक है अभी, उसके बाद यहाँ पर नौ और एक दस, और हाथ में एक था वो ग्यारह, उसके बाद आठ और एक नौ। तो इस तरीके से नौ हजार एक सौ बीस, ओके, नौ हजार एक सौ बीस ये हो गया इसका आंसर। इसे नोट कर लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट थ्री नंबर की ओर।
थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, one hundred four into ninety six, okay, एक सौ चार गुना छियानवे। तो यहाँ पर भी हम लोग थोड़ा सा चेंज करेंगे, बदलाव लाएंगे। तो अगर हम लोग एक सौ के साथ चले तो यहाँ पर एक सौ प्लस चार हो जाएगा, एक सौ चार गुना, और यहाँ भी अगर एक सौ को एक सौ से कंपेयर करेंगे छियानबे को तो एक सौ माइनस चार, अगर एक सौ में चार माइनस करेंगे तो छियानबे आ जाएगा। ओके, तो देखिए हम लोग एक बार फॉर्मूला फिर से देखते हैं। फॉर्मूला नंबर पहला, यहाँ पर x plus y और x माइनस वाई है। Okay, x plus y x minus y. तो यहाँ पर भी देखिए एक बार x यहाँ पर हंड्रेड प्लस फोर और हंड्रेड माइनस फोर, क्लियर है ना। तो ये वाला फॉर्मूला में फिट हो रहा है, तो हम लोग x square minus y square इसको लिख सकते हैं। तो चलिए ये वाला फॉर्मूला लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहले हम लोग x plus y into x minus y को भी लिख सकते हैं इस तरीके से, जैसे कि चलिए मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिखता हूँ x plus y into x minus y, Is equal to x square minus y square. इस तर, इस तरीके से भी हम लोग इसको लिख सकते हैं। राइट जितना भी है उसको लेफ्ट में, लेफ्ट में जो है उसको राइट में। उसके बाद अब हम लोग देखिए x प्लस वाई यहाँ पर है और x माइनस वाई यहाँ पर है, तो इसको लिख, लिख सकते हैं हम लोग एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। तो x के लिए देखिए हंड्रेड है तो हंड्रेड का स्क्वायर, उसके बाद माइनस से माइनस वाई, वाई के स्थान पर चार है देखिए, तो हम लोग चार का स्क्वायर लिखेंगे। अब हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे तो दस हजार हो जाएगा। ओके, ये दस हजार हो गया। यहाँ पर चलिए एरो लगाया जाए सब में, और इससे हम लोग और पढ़ते हैं। ओके, ये जो एरो साइन है इसको हम लोग और पढ़ते हैं। यहाँ दस हजार हो गया माइनस, और इसको देखिए चार का स्क्वायर चार चौके सोलह। तो इस तरीके से हम लोग अगर दस हजार में सोलह माइनस करेंगे नौ हजार आठ सौ चौरासी। ओके, तो इस तरीके से नौ हजार आठ सौ चौरासी ये हमारा आंसर आ गया। इसे नोट कर लीजिए और कहीं पर दिक्कत हुई तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं डाउट सेशन पर डाउट क्लियर कर दूंगा। अब लोग बढ़ते हैं next three number. Three number का क्वेश्चन देखिए। थ्री नंबर का क्वेश्चन है उपयुक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड कीजिए। तो ये जो मैंने यहाँ पर लिखा है इसी को कहा जाता है सर्वसमिकाएं। ओके, और फॉर्मूला भी इसी को कहा जाता है। तो हम लोग को इसी का यूज करके इसको सॉल्व करना है। तो देखिए यहाँ पर पहला नंबर देखिए nine x square plus six x y plus y square है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग ये वाला फॉर्म में लिखा लिख सकते हैं। ओके, ये वाला फॉर्म में ये वाला लिखा हुआ है तो इसको लिखेंगे। ये नाइन एक्स स्क्वायर को हम लोग थोड़ा सा चेंज करके लिख सकते हैं। नाइन का अगर गुणनखंड करेंगे तो तीन आएगा, तीन एक्स फिर इसका होल स्क्वायर। देखिए नाइन एक्स स्क्वायर को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर नाइन है फिर एक्स स्क्वायर है, तो नाइन मतलब तीन गुना तीन। ओके, नाइन का मतलब तीन गुना तीन हो गया। उसके बाद यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर गुना एक्स गुना एक्स इस तरीके से। तो देखिए तीन भी दो बार है, एक्स भी दो बार है, तो थ्री एक्स है इसका होल स्क्वायर हम लोग लिख सकते हैं। क्लियर है, थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, तो वही मैंने लिखा है। फिर प्लस, फिर देखिए सिक्स से है। ओके, सिक्स को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, दो गुना तीन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको लिखेंगे दो गुना तीन। फिर देखिए एक्स है तो तीन एक्स, फिर वाई अलग से है तो गुना वाई को हम लोग अलग कर देते हैं। फिर देखिए प्लस, फिर यहाँ पर वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर हम लोग रहने देते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ गया हमारा, एक्स पूरा क्या है थ्री एक्स है एक्स और प्लस है यहाँ पर, फिर टू है देखिए, फिर एक्स, एक्स फिर से देखिए एक्स क्या था यहाँ पर थ्री एक्स, यहाँ पर भी थ्री एक्स है, फिर वाई है यहाँ पर वाई, फिर प्लस है, फिर प्लस, फिर वाई का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर। तो ये वाला जो फॉर्मेट में ये वाला फिट हो गया, तो ये वाला फॉर्मेट में फिट हो गया है तो हम लोग इसको लिख सकते हैं जैसे ऊपर मैंने किया था। तो यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। पहले ये वाला फॉर्मूला को हम लोग लिख लेते हैं। फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे यहाँ पर, पहले इसको लिखते हैं x square plus two एक्स वाई प्लस वाई का स्क्वायर इज इक्वल टू हम लोग लिखेंगे एक्स प्लस वाई का whole square, okay whole square. तो हम लोग इसको लिखते हैं, चलिए तो यहाँ पर लिखेंगे, देखिए x क्या है यहाँ पर थ्री एक्स, थ्री एक्स फिर प्लस है और y है, y क्या है देखिए y है हमारा वाई स्क्वायर तो y ही है, तो यहाँ पर y इसका होल स्क्वायर। यहाँ देखिए थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर मतलब दो बार लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर x का स्क्वायर रहता है तो इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, x गुना x लिखते हैं, तो इसी तरीके से यहाँ पर हम लिखेंगे three x plus y into three x plus y, दो बार लिखेंगे क्योंकि स्क्वायर है। तो यही हो गया इसका गुणनखंड और यही हो गया इसका आंसर। आई होप ये समझ में आया होगा। ये वाला जो फॉर्मूला है इसको आपको याद करना पड़ेगा। अब हम लोग बढ़ते हैं next second number. Second number का क्वेश्चन देखिए, four y square plus four y plus one है, तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा इसको बदल कर लिख सकते हैं। देखिए फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, तो टू वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं इसको। फिर देखिए माइनस है तो माइनस, फिर चार है तो चार को कैसे लिख सकते हैं, दो गुना दो लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए चार को हम लोग लिख सकते हैं, चार को दो गुना दो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे दो गुना दो। फिर देखिए यहाँ पर टू वाई है, ओके टू वाई है तो यहाँ पर भी y है तो हम लोग y लिखेंगे। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर x रहता है, जैसे कि यहाँ पर एक्स स्क्वायर और यहाँ पर भी x रहता है। यहाँ पर देखिए टू वाई है तो यहाँ पर भी टू वाई बन गया। अब y, तो y के लिए हम लोग देखिए y का यहाँ पर वन दिया हुआ है, ओके वन दिया हुआ है तो इसको हम लोग इंटू वन लिखेंगे। उसके बाद फिर प्लस एक का स्क्वायर हम लोग लिख सकते हैं, एक को एक का स्क्वायर लिख सकते हैं, वैल्यू चेंज नहीं होता है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फॉर्मेट में आ चुका है, एक्स स्क्वायर देखिए टू वाई मतलब एक्स है और फिर से यहाँ पर देखिए अभी माइनस है तो माइनस वाला ये वाला देखेंगे हम लोग माइनस, फिर टू है, फिर एक्स है, एक्स के लिए फिर से देखिए टू वाई, यहाँ पर टू वाई, फिर वाई के लिए वाई तो यहाँ पर वन है तो यहाँ पर वन का स्क्वायर और यहाँ पर भी वन होगा, फिर इधर वाई का स्क्वायर वन का स्क्वायर। तो यहाँ पर एक बार हम लोग फॉर्मूला को लिखते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला है हमारे पास, देखिए ये वाला भी लिखेंगे, ओके यहाँ पर माइनस है क्योंकि यहाँ पर माइनस इसलिए ये वाला यूज करेंगे। तो फॉर्मूला है हमारा x square minus two x y plus y का स्क्वायर इज इक्वल टू देखिए क्या होता है, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला हो गया, इसको याद करना है। अब हम लोग इसमें देखिए डायरेक्ट एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर लिखेंगे। एक्स, एक्स क्या है टू वाई, फिर माइनस और वाई, वाई के स्थान पर देखिए क्या है वन है तो वन का होल स्क्वायर। अब देखते हैं यहाँ पर स्क्वायर है इसलिए टू वाई माइनस वन को दो बार लिखेंगे, two y minus one into two y minus one, ये हो गया इसका आंसर। आई होप ये भी समझ में आया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट थ्री नंबर बनाते हैं, x square minus y square by hundred है, तो यहाँ पर किससे मैच होगा, तो हम लोग देखिए ये वाला से इसको मैच कर सकते हैं, पहला नंबर का जो फॉर्मूला है x square minus y square. Okay, तो एक्स स्क्वायर तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर है ही, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर और माइनस वाई स्क्वायर है, तो यहाँ पर बस वाई का स्क्वायर है, नीचे भी स्क्वायर होना चाहिए, तो इसको थोड़ा सा चेंज करेंगे हम लोग। चलिए कैसे लिखना है, देखिए x square minus y by ten का होल स्क्वायर, हम लोग हंड्रेड को टेन का स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से ये हो गया। अब ये वाला तो दिया हुआ है, ओके। देखिए यहाँ पर x square minus y by ten, x का वैल्यू देखिए एक्स है, वाई का वैल्यू वाई बाय टेन है, तो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं x plus y into x minus y. एक बार फॉर्मूला को यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग, x minus y, x square minus y square is equal to x plus y into x minus y. Okay, x plus y लिखेंगे एक बार, देखिए एक्स के लिए एक्स ही है और वाई के लिए देखिए वाई बाय टेन है, तो प्लस वाई बाय टेन, उसके बाद फिर से एक बार माइनस के साथ एक्स, उसके बाद माइनस लगाएंगे, फिर वाई है, वाई के लिए वाई बाय टेन है, तो वाई बाय टेन, ये इसका ब्रैकेट हो गया। तो इस तरीके से ये हो गया हमारा आंसर और यही हो गया इसका गुणनखंड। I hope ये वीडियो समझ में आया होगा, कहीं पर दिक्कत हुई हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं डाउट सेशन पर क्लियर कर दूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें। Thank you for watching my video, have a good day.